हुआ है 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 लो गाइज बेलकम टो इसेड़ी आउस मैं हूँ अलुक सर्क और आज का टॉफिक होगा आपका टॉकिंग मेनर्स जो की स्पीकिंग कूर्स के लिए शुरुआत है और यह फर्स्ट टॉपिक है टॉकिंग मेनर्स में बातचीत करने का धंग तो सबसे पहले हम थ देली यूज के सब्द होते हैं कब कैसे बोलते हैं किसको क्या बोलते हैं यह बताएंगे इसके बाद हमारे जो भी क्लासिस होंगे वह सबसे पहले होंगी कुछ बॉकिप पर आधारत और वाकिप के बाद जो बॉकिप ही नहीं आएगी आपको तो आप टॉकिंग कैसे कर प लेकर और दिन के 12 तक का जो समय होता है उसको हम गोड मॉर्णिंग करके बूलते हैं है बट करो बारा बजे से हो पहले बूल सकते हैं तो दिखिए वह होता है मॉर्णिंग का समय उसको हम बोलते हैं गुड मॉर्निंग ये लिखाया जैसा कि गुड मॉर्निंग अब हम गुड मॉर्निंग बोलते किसे किसे हैं वो थोड़ा सा छोटा छोटा लिखाया है हो सकता आपको समझ में ना आए तो मैं बोले दे रहा हूं हम गुड मॉर्निंग अपने डेड को बोलते हैं स्कूल मिसर क को बोलते हैं, और मैंने में को बताई दिये मैंने, तो इस तरीके बोलते हैं, तो sweetly बोलना चाहिए है, good morning Dad, good morning sister, good morning ma'am, अगर हम ऐसे बूलते हैं, तो हमारी speaking होती है, These 친 ing कहीं जाती है, तो good morning जानती है, तो सुबह की नमस्तों को हम good morning बोलते हैं, इसी तरह कंए देखा है दो फेयर की बाद वजी की बाद का समय होता है और समन में इविनिंग यौच बाजी तकते छिप्त। और 12 बजे की समय को हम वुर नून बोलते हैं बट जैसे बात में चलते हैं तो गोड अकeter नून बोलते हैं तो उसी तरीके से इसको बोल सकते हैं गोड प्र बोड़ रूंण शun पर लीम बरदर सिश्टर कुछे बोल सकते हैं ऐसे ही कि जब हमारा आपर फाईब 5 पाँच बजे की बात का समय रहा होताкой, तो गुड़ीबनिंग किसी से भी बोलना है हमें आपकी संहीं और अब टोर श्क्राइक डियर email बीदुखअर फिर आती यह बात सोते समय जब हमारा सोने का टाइम होता है तो उस समय हम किसी से भी जो भी मेरे पास हो वहाँ पर हमारे फ्रेंड्स तो होते नहीं है वहाँ पर हमारे फ्रेंड्स तो तब हो सकते हैं जब फ्रेंड्स के साथ हो कहीं तो फ्रेंड्स ही मुश्लिव होते हैं तो हम गुड़ नाइट बोलते हैं और वह तभी बोलेंगे ऐसा अचानिक नहीं बोला जाता वह भी गुड़ नाइट हम तब बोलेंगे जब हमारा सूती समय का टउद नाइट बोलते हैं तो गुड़ नाइट इस तरीके से हम यूज करते हैं अब बात आती है यह तो हो गया जाके हम गूड मारिनिंग, गुड आप्टर नून, गुड इिवनिंग और गॡ़ नाइट का फिर अब हमें अगर टाइम का ख्याल नहीं रहता मेरे पास बोच नहीं है तब किसी समय को भी गोड़ बोल सकते हैं इसके बाद आता है अपने दोस्तों के साथ जो भी होते हैं उनको हम हेलो करके बोलते हैं हाई या हेलो जब भी हम मिलते हैं तो उनको बोलते हैं हेलो या हाई तो देखें यहां दिया गया हाई या हेलो आगे किसी का भी नाम या कोई भी अंकल वगरा जब भी हम मिलते हैं हाई अंकल हाउ आर यू आप कैसे हैं तो हाई या हेलो अंकल इस प्रकार से हम यूज करते है घ। आलो फ्रेंड्स बहुं मैं हैं कुछ भी तो हम कह सकते हैं तो यह मैं मुंसर के लिए यह नहीं मुश् boca लेए जाता है बिधियर जब कभी किसी से जब हम लोग होते चलने का टाइम होता है तो वहांपर यूज करते हैं गुड्वाइ और गुबबाई मीस होता है, अच्छा चलते हैं तो response मिलेगा आप किसी से, अगर आप से कोई बुलता है good why तो आप good bye heart नहीं बूलेंगे क्योंकि आप थोड़ी चलते हैं, आप तो वहीं रहते हैं, तो आप उसका जवाब दे हैं, buy bye अगर आपसे कोई घू नटा ना जाता है यह कौन बोलेगा ऑच्छा फिर मिलेंगे चलते तीम पर वते हैं यार आना जरूर हम लोग बोलते हैं आना जरूर फिर आना कभी तो चलते समयों जो भी जाने बाला होता है वो बोलेगा वाय श्यू अच्छा फिर मिलेंगे अब कुछ मेमोरेबल चीजें हैं जरह इनको भी समल लीजेगा जैसे ग्राइड फादर तो ग्राइड फादर को देख लीजेगा गराण पा इसी तरी गराण्टपा के हमको हूं जाता है क्योंकि वह हमारे पैरेंस होते हैं ॥ या यह कहलाते हैं तो इसी तरीके से अब यह होते हैं ग्राण्ट फादर ये हमारे दादा जी हो सकते हैं और नाना जी हो सकते हैं ऐसी ग्रांड मां होती हैं तो दादी जी हो सकते हैं और नानी जी हो सकते हैं तो यहां दिया गया है ग्रांड फादर और ग्रांड मदर को क्या बोलते हैं ऐसी फादर को क्या बोलते हैं तो फादर को मुस्टली वैसे तो फादर father means पिताजी होता है बट हमारी speaking English में हम उसको father को dad भी कहते हैं और daddy भी कहते हैं जैसा आपको simple लगे आप बोल सकते हैं फिर आता है uncle किसको बोला जाता है समझ लेजेगा uncle simple सा सब्द है और हमने सिर्फ इतना ही सीखा कि uncle means चाचा no uncle means सिर्फ चाचा नहीं होता है uncle means होता है हमारा चाचा भी होते हैं हमारे ताउ ताया मीश ताउ होते हैं uncle mama को भी बोलते हैं uncle mousa जी को भी बोलते हैं और uncle fufa जी को भी बोलते हैं दूसरा simple यह है कि अगर हमारा किसी से कोई relation नहीं है और वो हमसे उम्रे में कुछ जाद ही लग रहे हैं तो उनको हम uncle use कर सकते हैं इसी तरीके साथ यह auntie और auntie की spelling जो देखी होगी आपने कई एक प्रकार से लिखी जाती ए-u-n-t भी होती है और a-u-n-t-i-e भी होती है तो यह auntie हुआ जागे तो auntie किसको बोलते हैं जैसी uncle को अलग-अलग प्रकार से बोला जाता है उसी प्रकार से auntie bird है फस्ट तो हम auntie अपनी चाची जी को ही बोलते हैं इसके बाद हमारी ताई जी भी हैं उनको भी auntie बोल सकते हैं बोल सकते क्या बोलते ही हैं मामी को अच्छा मामा मामी के लिए फिर से समझ लेज़े एक बार maternal uncle और maternal auntie सब्द यूज़ किया जाता है तो हम काम चला लेंगे auntie से भी मौसी और बुगा को भी हम auntie ही बोलते हैं मौसी को आप जानते होंगे मौसी मीज मदर से sister मा की बहन को मौसी कहते हैं और father से sister को हम भुगा बोलते हैं बट इन सब को हम क्या कहेंगे auntie इसके बाद आता है आपका cousin तो cousin मीज क्या होता है अब cousin मीज तो सिर्फ चचेरे सुना होगा जैसे चाचा का लड़का है कहीं हम इंट्रोडूश करा रहे हैं तो उसको बोलेंगे cousin sister होगी तो भी बोलेंगे cousin तो cousin मीज चाए वो चाचा के बच्चे हों चाए मामा के बच्चे हों चाए मोशा जी के बच्चे हों चाहे फूपा जी के बच्चे हों उनको हम कजन बोलते हैं और कजन जो होते हैं आइदर ब्रोदर और सिस्टर चाहे वो भाई हो या बेन तो उनको हम कजन ही यूज करते हैं चचेर, ममेरे, मौसेर, फ़ुपेरे है यह हमारे कजन कहलाते हैं तो इस प्रकार से आज आपका यह शौट थोड़ा से समझने के ज़रूत है कि का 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 कि हम गुट मोर्णिक बोलते हैं जय सा की जो भी बता है आप कमसे कम ख्राइब को अच्छे से समझने लिए वीडियो को एक बार दो बार देखियेगां और देखे समझेगा इस के बाद ही आपको समझ में आयेगा कि हम कब क्या बोलते हैं और कैसे बोला जाता है मैं समझता हूं इंग्लिस में बोलना हिंदी के पिच्चा करत काफी सरल है जैसे कि हिंदी में अगर हम किसी को तू सब्द कह देते हैं तो खराब लग जाता है और इसी तरीके से तुम भी अच्छा नहीं लगता है हिंदी में जब हम बहुत इसे कोई संबन्द नहीं है हमारा संबन्द है इंगलिस में यू वहाँ पर तुम-तुम कुछ नहीं चलता है वहाँ सिर्फ होता है यू क्लास देश क्लास वर नेस्ट वाका कलास वहाँ हमारी बॉक्यूप क्लास जह समें आपको रिलेशंस हैं बॉडू इज-पी ये टीयार कराेंगे इसके बाद आपको बोलना सका जाएगा जैगा जो का सब डांट मिस्टू नेस्ट क्लास कांटिनू